सीधा अब आपको सुनवाते हैं प्रियंका गांधी क्या कुछ कह रहे हैं आज नमांकन भरा जा रहा है राहूल गांधी की उड़ से राइबर एलिम सच्चाई की राजनीती और सेवा की राजनीती वापस लाना चाहते हैं मैं आज तीन तारीक है छे तारीकों में वापस राइबर एलिया आउंगी और तब से चुनाव के आँद तक आपके साथ और रहोंजी के लिए मुझ चुनाव लएंगे ये लोग चुनाव को धंबल पे लड़ते हैं हम जंता केबट फ़रा लडएंगे हम ये चुनाव आपके लिए लडएंगे तक ही आपका विकाव सलगत आपके बुगीजी कैसे हो प्राने चेहरे भी है नए भी है नव्यूंट में है बहुत कैसे हो थी के तो अब ये मौकाय गया है विद्ध इस पूरे देश में एक सम्देश दें कि हम सेवा की राजनीती वापिस चाहते हैं, हमें कैसी राजनीती वापिस यहां से शुरू करेंगे, जो सच्चाई के हो, जो आपके लिए हो, जो आपको होगे बढ़ाएं, यह आपका चुनाओ है, आप लेरेंगे, आप जिताएंगे, जैहिन! तो थोड़ी देर में राहूल गांधी नामांकन भरेंगे, रायबारेली से प्रियंका गांधी को अभी आप लाइफ सुन रहे थे, प्रियंका गांधी ने यह साफ कर दिया है, कि वो चुनाओ नहीं लड़ेंगी, लेकिन चुनाओ प्रचार की कमान उन्होंने संभाली हुई और चुनाओ प्रचार पर जोर देंगी, ये बात प्रियंका गांधी कह चुकी है, अभी आपने उनका संभोधन भी सुना, तो आज तमाम बड़े नेता कॉंग्रेस पार्टी के मौजूद है रायबारेली में, और राहूल गांधी चुनकी नामांकन भर रहे हैं, तो पू पिछली बार 2019 में लोकसभा चुनाव रायबारेली से लड़ा था, उनकी विरासत संभालते हुए राहूल गांधी इस बार नजर आएंगे, और काफी तफ वाइट, काफी कड़ी टककर इस बार रायबारेली सीट पर दिखाई देने वाली है, बहत दल्चस्प हो गई है, रायबारेली की जंग अमेठी छोड़ कर अब रायबारेली पहुँच गए राहूल गांधी जहां से चुनावी मैदान में उतर गए हैं, और आज नमांकन उनकी तरफ से भरा जाएगा, थोड़ी ही देर में नमांकन भरेंगे राहूल गांधी, तो देख सकते हैं आप अमेठी से चुनाव लड़ेंगे राहूल गांधी और अमेठी से नया कंडिडेट कोई एनाउंस किया जाएगा, और ऐसा ही हुआ केल्स शर्मा को अमेठी से कॉंग्रस पार्टी ने चुनावी मैदान में उतर रहा है, तो राहूल गांधी के सामने होंगे दिनिश प्रता अमेठी से चुनाव लड़ने को लेकर भी निशाना साधा और कहा कि राहूल और प्रियंक का अपनी पुष्टेनी सीट पर भी चुनाव लड़ने का आत्मविश्वास हो चुके हैं, और कॉम्दिस पार्टी पूरी तरह से गन्फ्यूज नजर आ रही है, प्रियंका अपनी पुष्टेनी सीट से भी लड़ने का आत्मविश्वास नहीं है, अगर नहीं लड़ना तो इतने समय तक सीट क्यों पेंडिंग रखी, किसी कार्यकृता को दे देते तो कम से कम वो जनसंपर्ख तो कर सकता था, एक कन्फ्यूजन जो है, कहीं ने कहीं लैक आप सेल क को दिखाता है. प्रियंका नहीं लड़नेंगी चुनाव. न्यूजेटीन ने पहले ही बताया था, अमेठी से होगा दूसरा प्रत्याशी. चुनाव पारत सबसे सटी खबर, सच की मुहत.